Good morning students, this is Kirti ma'am and this lecture for class 6 science. तो स्टूडेंट्स आज मैं आपको पास पड़ोस में होने वाले परिवर्तन के बारे में एक्सप्लेन करूँगी कि इसमें और कौन-कौन से परिवर्तन देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है जटिल परिवर्तन। जटिल परिवर्तन क्या होते हैं? जटिल परिवर्तन यानी कि जो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, जैसे कि जीवाश्म ईंधनों का बनना, ये एक जटिल परिवर्तन है क्योंकि बहुत टाइम पहले करीब 300 करोड़ साल वर्ष पूर्व बहुत बड़े-बड़े विशाल जंगल जो पृथ्वी के नीचे धंस कर वायु के अनुपस्थिति में और उच्च ताप और दाब के कारण धीरे-धीरे एक अ, कोयले में परिवर्तित होते गए। इसी प्रक्रिया में जो परिवर्तन हुए वो जीवाश्म ईंधन बनाने लगे और ये जटिल परिवर्तन कहलाने लगे। तो जटिल परिवर्तन बच्चों बहुत अ, अ, जैसे कि पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, प्रजनन, इन सब में जो परिवर्तन होते हैं वो सारे जटिल परिवर्तन कहलाते हैं। तो इस प्रकार पेट्रोल या मिट्टी का तेल या गैस, कोयले आदि का बनना एक जटिल परिवर्तन के अंतर्गत आता है। अब इसके बाद आता है परिवर्तन में होने वाले आपसी प्रतिक्रियाएं क्या होती हैं। जो भी परिवर्तन आप अपने आसपास देखते हैं उसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में क्रिया करके एक नई चीज़ों को, नए प्रोडक्ट को डेवलप करते हैं। जैसे कि लोहे में जंग लगना। तो बच्चों लोहे में जो जंग लगती है वो जब लोहा ऑक्सीजन नमी की उपस्थिति में परस्पर क्रिया करते हैं जिसकी वजह से उसमें जंग लग जाती है। या फिर ब्लेड से पेंसिल को छीलने में ब्लेड पेंसिल को छीलता है जिसमें ब्लेड की धार जो होती है वो बहुत कम हो जाती है। तो ये भी एक परिवर्तन है कि जब आप लगातार पेंसिल को शॉर्पनर से छीलते हो तो उसकी धार धीरे-धीरे रिड्यूस होने लगती है, चाहे वो शॉर्पनर हो या फिर कोई नाइफ हो यानी कि चाकू हो। चाकू से सब्जियां आप लगातार काटते रहेंगे तो उसके अंदर परिवर्तन आएंगे कि वो धीरे-धीरे घिसकर उसकी धार कम होती रहेगी। तो इस प्रकार आप ये सारे परिवर्तन आप अपने डेली लाइफ में देखते हैं, जिस परिवर्तन में पदार्थों के आकार, रंग और अवस्था में परिवर्तन होते हैं, ये सारे आपसी प्रतिक्रियाएं द्वारा आते हैं। अब इसके बाद परिवर्तन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। बहुत सारे परिवर्तनों के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसे अ, मतलब थोड़ा सा आप अल्कोहल अगर आप हथेली पर रखते हो तो वहाँ आपकी शरीर की ऊष्मीय ऊर्जा को अवशोषित करके वाष्पित कर देता है, जिससे कि वो आपका उतना एरिया आपको थोड़ी ठंडक महसूस कराता है। इसी प्रकार सौर प्रकाश की ऊष्मा से जल का वाष्पन हो जाता है, विद्युत ऊर्जा द्वारा ऊष्मा तथा प्रकाश में उत्पन्न होता है। तो ये इस इस प्रकार ऊर्जा द्वारा विभिन्न परिवर्तन देखने को मिलते हैं।
तो इसमें सबसे पहले है कि साइकिल का पैडल जलाने पर यांत्रिक ऊर्जा के उपयोग से साइकिल गतिमान हो जाती है। इसी प्रकार स्प्रिंग को दोनों हाथों से पकड़कर खींचने पर उसकी आकृति में परिवर्तन हो जाता है। इन सभी क्रियाओं में पेशी ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। दूसरा उदाहरण है कि जब हैंड लेंस लेंस को सूर्य के प्रकाश के सामने रखें, तब हैंड लेंस के ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके सूर्य की किरणों को कागज़ पर केंद्रित करें। कागज़ गर्म हो जाने पर जलने लगता है। तो यहाँ परिवर्तन सौर ऊर्जा के कारण होता है और जिसका उपयोग सोलर कुकर में सौर ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होकर भोजन पकाता है। कुछ परिवर्तनों में सौर ऊर्जा का उपयोग होता है। इस प्रकार क्या आपने कभी बादलों को तेज गरजने एवं पटाखों की तीव्र ध्वनि से खिड़कियाँ तथा दरवाजों की खड़खड़ाहट तथा शीशे चटकने का अनुभव किया है? यहाँ भी एक परिवर्तन है जो कि ध्वनि ऊर्जा के कारण उत्पन्न होते हैं। बगीचों में पक्षियाँ तथा उड़ने के लिए टिन पीटते हैं या हथौड़ा मारकर स्कूल का घंटा बजाते हैं या अन्य किसी उपकरण से ध्वनि उत्पन्न करते हैं। कुछ परिवर्तन के लिए ध्वनि ऊर्जा आवश्यक होती है। नेक्स्ट है, विभिन्न प्रकार की धातु की वस्तुओं को आकार तथा आकृति देने के लिए भी धातु को आघात किया जाता है, जैसे कि लोहे को पीट कर खुरपी, हंसिया, छेनी आदि बनाए जाते हैं। तो कुछ परिवर्तन आघात पहुँचाने पर होते हैं। लास्ट है, एक कागज़ पर कुछ आलपिन रखें और एक छड़ चुंबक को उनके पास ले जाएँ। आलपिन चुंबक से चिपक जाती है और प्रत्येक में चुंबक का गुण आ जाता है। तो लोहे की भारी वस्तुओं को उठाने के लिए क्रेन में चुंबक का उपयोग किया जाता है। तो कुछ परिवर्तनों में चुंबकीय ऊर्जा का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार आपने अलग अलग एग्ज़ाम्पल के थ्रू देखा कि कैसे विभिन्न ऊर्जाओं का इस्तेमाल परिवर्तन करने में किया जाता है। Thank you.